नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। देश में एक बार फिर लॉकडाउन के हालात बन रहे हैं। कारण साफ है कि लोगों ने पिछले साल के भयावह हालात से सबक नहीं लिया और लापरवाही बरती। इस बीच देश में जनता कर्फ्यू को एक साल पूरा हो गया है। कोरोना के बढ़ते प्रकोप के बीच 22 मार्च 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनता कर्फ्यू का ऐलान किया था और लोगों को अपने घरों में कैद हो जाने को कहा था। पीएम मोदी की अपील पर पूरा देश रुक गया था। शाम को निर्धारित समय पर पूरे देश ने ताली और थाली बजाकर कोरोना के खिलाफ लड़ाई में जुटे डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों का सम्मान किया था। बता दें कि भारत में बीते साल 30 जनवरी को कोरोना वायरस का पहला केस सामने आया था। चीन की यूनिवर्सिटी से लौटे केरल के एक छात्र में कोरोना संक्रमण मिला था। देखते ही देखते बीमारी ने पूरे देश को अपनी चपेट में ले लिया। पीएम मोदी के कहने पर 135 करोड़ देशवासियों ने जनता कर्फ्यू का पालन किया, लेकिन इसके बाद भी हालात नहीं सुधरे। आखिरकार 24 मार्च को लॉकडाउन का ऐलान कर दिया गया था। उसके बाद जो तस्वीरें सामने आई, उन्होंने हर शख्स को झकझोर कर रख दिया। लोगों को खाने के लाले पड़ गए, दूध, राशन जैसी सामान्य चीजों के लिए लोग तरस गए। सबसे ज्यादा बुरा हाल उन लोगों का था जो दिहाड़ी मजदूरी करके पेट पालते थे। इसके बाद शुरू हुआ पलायन का दौर। इस पलायन के दौरान जो हालात सामने आए उसे देश कभी नहीं भूल पाएगा। गरीब मजदूर चेहरे पर डर और अविश्वास का भाव लेकर सड़कों पर सैकड़ों किलोमीटर पैदल चलने को मजबूर हुए। इस दौरान छोटे मासूम बच्चे भी साथ रहे। इन लोगों की कई कहानियां आज भी चर्चा में हैं। यहां हम लॉकडाउन एक की चुनिंदा तस्वीरें दिखा रहे हैं। मकसद यही है कि लोग उस बुरे दौर की यादें ताजा कर ले और सबक ले। आज भी नियमों का पालन नहीं किया तो आने वाले दिनों में ऐसे ही हालात दोबारा बन जाएंगे। इसीलिए मास्क लगाएं और शारीरिक दूरी का पालन अवश्य करें। यहां हम आपको बता दें कि स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक देश में कोरोना के तिरतालीस हजार आठ सौ छियालीस नए मामले सामने आए। पिछले 24 घंटे में एक सौ सतानवे संक्रमितों की मौत हो गई, जबकि इसी अवधि में बाईस हजार नौ सौ छप्पन संक्रमित पूरी तरह से ठीक हो गए हैं। अब तक एक लाख उनसठ हजार नौ सौ सतासठ संक्रमितों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक देश में कोरोना के एक्टिव केस 3 लाख के पार पहुंच गए हैं। इस समय देश में कोरोना के तीन लाख नौ हजार सतासी हजार एक्टिव केस हैं।
कोरोना संक्रमितों की तादाद एक करोड़ पंद्रह लाख निन्यानवे हजार एक सौ तीस पहुंच चुकी है। अब तक एक करोड़ ग्यारह लाख तीस हजार दो सौ अट्ठासी संक्रमित अब तक कोरोना संक्रमण को मात देकर ठीक हो चुके हैं। देश में कोरोना के कारण अब तक एक लाख उनसठ हजार सात सौ पचपन लोगों की मौत हो चुकी है। चार करोड़ पचास लाख पैंसठ हजार नौ सौ अट्ठावन लोगों को कोरोना वायरस की वैक्सीन लगाई जा चुकी है।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।